नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 14 अगस्त 2019 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी दैनिक राशिफल लेकर। वार के स्वामी बुद्धदेव को नमस्कार कर चलिए राशिफल का यह कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के पंचांग की। आज बुधवार है, श्रावण मास शुक्ल पक्ष की आज चतुर्दशी तिथि है, जो कि शाम को तीन बजकर के सैंतालीस मिनट तक है और इसके पश्चात पूर्णिमा तिथि है। श्रवण नक्षत्र है, आयुष्मान योग एवं वणिज करण है। बात हो गई पंचांग की। चंद्रमा आज मकर राशि में और राहुकाल का समय दोपहर 12 बजे से लेकर दोपहर एक बजकर के तीस मिनट तक होगा। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया कार्य राहुकाल में प्रारंभ नहीं करना चाहिए। आज के दिव्य महाप्रयोग में वास्तु से संबंधित एक छोटी सी जानकारी मैं आपको दूंगा। इस जानकारी से जहां आपके जीवन काल में बदलाव होगा, आपको आपकी समस्याओं से मुक्ति मिलेगी। यह आज का दिव्य प्रयोग होगा। दिव्य महाप्रयोग के बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। राहु का संचरण मिथुन राशि में जारी है। बुध, शुक्र और सूर्य kark राशि में संचरण कर रहे हैं युति बना करके, और मंगल सिंह राशि में संचरण कर रहे हैं। देवगुरु वृश्चिक राशि में, तो वहीं शनि और केतु धनु राशि में संचरण कर रहे हैं। शनिदेव वक्री होकर के संचरण कर रहे हैं और चंद्रमा मकर राशि में संचरण कर रहे हैं। यह है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया है, यानी दैनिक राशिफल तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं, उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है, यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में है वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर, जिस नाम से आप समाज में जाने जाते हैं, उस प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। चलते हैं दिव्य प्रयोग की ओर। आज का दिव्य महाप्रयोग एक छोटा सा ज्ञान है, छोटी सी जानकारी है। नैऋत्य कोण, घर का नैऋत्य कोण बहुत ही मायने रखता है। नैऋत्य कोण में प्रायः वास्तु का नियम है कि घर के मालिक का शयन कक्ष होना चाहिए। जो घर का मालिक हो उसका शयन कक्ष नैऋत्य कोण में हो तो ज्यादा अच्छा है। नैऋत्य कोण यानी दक्षिण पश्चिम का भाग, दक्षिण पश्चिम का जो बीच का कोना है, इसे ही नैऋत्य कोण कहते हैं। नैऋत्य कोण पर राहु का अधिकार है। अगर आपके घर में नैऋत्य कोण हल्का हो, खाली हो, तो समझ लीजिए राहु का प्रभाव वहां बढ़ जाएगा। अगर घर के नैऋत्य कोण में खाली स्थान पड़ा हुआ हो तो घर में कभी भी धन संपदा न टिके, घर के लोगों के बीच मतभेद की स्थिति शुरू हो जाए, परेशानियां आने लगे और धन में बरकत न हो। वहीं अगर नैऋत्य कोण भरा भरा हो, भारी हो, कमरे हो और वो भी रहने वाला कमरा, सामान उसमें पूरा हो, और सामान भी कैसा, ये बात ध्यान रखिएगा कि नैऋत्य कोण में बेकार की चीजें नहीं होनी चाहिए, क्योंकि बेकार की चीजों पर भी राहु का प्रभाव होता है। तो राहु का प्रभाव वहां बढ़ जाएगा, राहु के स्थान में राहु से संबंधित वस्तुएं अगर रख दी जाए तो। तो ध्यान रखा जाए कि नैऋत्य कोण में केवल काम की वस्तु हो और वो खाली न हो। तो अगर घर में ऐसा नैऋत्य कोण है तब तो गृह स्वामी का विकास होगा, लेकिन नैऋत्य कोण में अगर शौचालय इत्यादि हो, पानी से संबंधित चीजें हो, तो यह भी घर में किसी न किसी को बीमार करने लगता है, घर का घर का विकास बाधित हो जाता है। तो यही प्रयत्न करना चाहिए कि नैऋत्य कोण खाली न रहे और नैऋत्य कोण में पानी इत्यादि से संबंधित चीजें न हो, शौचालय न हो, मकान या गृह स्वामी का निवा सोने का शयन कक्ष हो, सर्वाधिक श्रेष्ठ है। अगर आपके घर में नैऋत्य कोण खाली पड़ा हुआ है तो यह आपके विकास को रोक देगा। इस अवस्था में काम करिए, राहु को ठीक करने के लिए राहु के मंत्रों का, बीज मंत्रों का जप करिए, इससे आपको लाभ मिल जाएगा। गणेश जी की आराधना और भैरव जी की भी आराधना आपके लिए फलदायी सिद्ध होगा, लाभ देने वाला होगा। अगर बहुत ज्यादा कष्ट हो रहा है, घर का नैऋत्य कोण खाली है और बहुत ज्यादा परेशानी कष्ट हो रहा है, तो कच्चा कोयला ले जाकर के और कहीं या तो किसी को दान दे दीजिए, प्रवाहित कर दीजिए या कहीं डाल दीजिए, उससे भी आपको राहत मिल जाएगी। यह बुधवार या शनिवार के दिन आप कर सकते हैं। दिव्य प्रयोग के बाद चलते हैं राशिफल की ओर, बात करेंगे राशियों के क्रम में। पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। चंद्रमा आपकी राशि से दसम भाव में, कर्म भाव में संचरण कर रहे हैं। दिन आज आपका बहुत बढ़िया है। आपकी सफलता का स्तर बाकी लोगों की तुलना में कहीं ज्यादा बेहतर रहने वाली है, यानी आज का दिन आपके लिए सफलता देने वाला है। आमदनी और फायदे की स्थिति बनी रहेगी। सोचे हुए काम आपके आज पूर्ण हो जाएंगे। नौकरी, व्यापार और परिवार, इन तीनों में गजब का तालमेल आज आप बिठाएंगे। कार्यस्थल पर अधिकारियों से सहयोग मिलेगा। आज कोई अतिरिक्त जिम्मेवारी भी आपको प्राप्त होने वाली है। और बात अगर व्यापारी वर्ग की करूं, दिन बहुत बढ़िया है। पैसों से संबंधित अगर कोई मामला आपका उलझा हुआ है तो आज ही उसे दिशा मिलनी शुरू हो जाएगी। अगर आप प्रयत्न करें तो जल्द ही उसे सुलझा लेंगे। और अगर कहीं आप मेष राशि के हैं, आर्थिक तंगी से जूझ रहे हैं, तो लाभ के नए रास्ते बनने वाले हैं। आज कोई भी गैर कानूनी काम मत करिएगा। प्रेम संबंधों की बात करूं तो पार्टनर से वाद विवाद की स्थिति बन सकती है और इसके चलते आज आपको मानसिक कष्ट होगा। दाम्पत्य जीवन की बात करूं तो दाम्पत्य जीवन बिल्कुल सामान्य दिखाई पड़ रहा है।
विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो आज का दिन आपके लिए बहुत बढ़िया है और अगर मैनेजमेंट फील्ड के विद्यार्थी हैं तो मेहनत थोड़ी ज्यादा करनी होगी, तभी जाकर के आपको सफलता मिलेगी। सेहत की बात करें तो सेहत को लेकर के आज कोई चिंता नहीं है, आपको तनिक भी परेशान होने की आवश्यकता नहीं, आज आपकी सेहत बिल्कुल ठीक रहने वाली है। शेयर मार्केट में अगर आप निवेश करते हैं तो धन लाभ बड़ा हो, इसके लिए सबसे पहले किसी जानकार की राय ले लीजिएगा और राय लेकर के निवेश करिएगा, बड़ा धन लाभ हो सकता है। निवेश आप ग्यारह बजकर के सात मिनट से ग्यारह बजकर के बाईस मिनट के बीच करिए, बड़ा धनागमन होगा। पक्षियों को दाना डालिए, लाभ मिलेगा। लकी अंक दो है, लकी कलर आपके लिए ब्राउन है। वृषभ राशि, वृषभ राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? भाग्य का साथ आपको मिलने वाला है या मिल रहा है। आत्मविश्वास में आपकी वृद्धि होगी। आज धनलाभ का नया जरिया आपको प्राप्त हो जाएगा और अगर कहीं पार्ट टाइम जॉब के लिए प्रयास कर रहे हैं तो आज सफलता अवश्य मिलेगी। कार्यस्थल पर जल्दबाजी में कोई काम मत करिएगा। आज आपको अपना व्यवहार संतुलित रखना होगा। और बात अगर व्यापारी वर्ग की करूं तो व्यापार बहुत बढ़िया चलने वाला है आपका। व्यापार को लेकर के कहीं कोई चिंता नहीं, धन लाभ के योग बन रहे हैं। और कार्यस्थल पर आज क्रोध बिल्कुल मत करिएगा, क्रोध करने से आपको नुकसान हो जाएगा। दाम्पत्य जीवन में मधुरता बनी रहने वाली है, प्रेम संबंध मजबूत होने वाला है। और बात अगर विद्यार्थी वर्ग की करूं तो मेहनत से सफलता मिलने वाली है। शारीरिक परेशानियां आज रहेंगी, लेकिन आपको ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है। सेहत को लेकर के बस जरा सावधान रहिए और ज्यादा परेशानी दिखाई पड़े तो एक बार डॉक्टर से जाकर के मिल लीजिएगा। पेट से संबंधित परेशानी भी आज आपको परेशान कर सकती है। और बड़ा धन लाभ चाहते हैं, भाग्य का साथ चाहते हैं, शेयर मार्केट से बड़ा पैसा कमाना चाहते हैं तो आज निवेश बढ़िया रहेगा आपके लिए, भाग्य का साथ मिलेगा आपको और बड़ा धन लाभ हो सकता है। प्रातः आठ बजकर के सैंतालीस मिनट से नौ बजकर के तिरपन मिनट के बीच का समय आपके लिए फायदेमंद होगा। किसी मजबूर व्यक्ति की मदद आज आप अवश्य कर दीजिएगा। लकी अंक आपके लिए सात है और लकी कलर आपके लिए आज काला रहने वाला है। मिथुन राशि, मिथुन राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? अपनी दिनचर्या में आपको कुछ बदलाव करना होगा या इसकी कोशिश करनी होगी। अगर ऐसा करते हैं तो यह अच्छा रहेगा आपके लिए। हो सके तो परिवार के साथ समय बिताइए, छुट्टी तो नहीं है परंतु कहीं घूमने के लिए जाइए। और कार्यस्थल पर आज पूरी ईमानदारी रखिएगा, संयम से काम लीजिएगा, आपके लिए यही अच्छा होगा। देखिए एक बात तय है, थोड़ी परेशानी होने वाली है। शाम तक हो सकता है घर में तनाव का भी वातावरण रहे, सावधान रहिए। स्थायी संपत्ति खरीदने के मामले में तनिक भी जल्दबाजी मत करिएगा। और व्यापारी वर्ग की बात करूं तो दिन बहुत बढ़िया नहीं कहा जा सकता। नए व्यापार की शुरुआत करने की सोच रहे हैं तो अभी आपको रुकना चाहिए, ऐसा नहीं करना चाहिए और बिना सोचे समझे कोई बात आज मत कहिएगा। लव लाइफ की बात करूं तो प्रेम संबंधों के लिए दिन बहुत बढ़िया है, बस थोड़ी नोक झोंक होगी, ज्यादा चिंता की बात नहीं है। जीवन साथी से मदद मिलने वाली है, जीवन साथी से प्रेम मिलने वाला है, जीवन साथी से सहयोग मिलने वाला है। विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो आज मेहनत थोड़ी ज्यादा रहेगी आपके लिए, लेकिन उसके अनुपात में सफलता आपको कम मिलेगी। और सेहत की बात करूं तो कमर से नीचे के अंगों में परेशानी हो सकती है, शेयर मार्केट में अगर निवेश करते हैं और बड़ा धनागमन चाहते हैं तो एक काम करिए, आज या तो निवेश मत करिए, बाद के दिनों में करिएगा, क्योंकि निवेश से नुकसान का खतरा है। लेकिन आज आकस्मिक धन लाभ भी हो सकता है, अतः मैं मना नहीं करूंगा कि आप निवेश मत करिए। निवेश करिए भी तो आज बारह बजकर के सात मिनट से बारह बजकर के तैंतीस मिनट के बीच आप निवेश करिए और छोटा-छोटा अमाउंट लगाइएगा, लाभ मिलेगा। आज कोई भी काम करिए, अपने मां का आशीर्वाद लेकर के करिए, लाभ मिलेगा। लकी अंक आपके लिए चार और लकी कलर आपके लिए आज लाल है। कर्क राशि, कर्क राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? आज जो भी काम आप करना चाहते हैं, चाहते हैं कि ये काम मेरा बन जाए, उन सभी कार्यों की, सभी कामों की लिस्ट तैयार कर लीजिए, योजना बना लीजिए और तब काम करिए, आपको निसंदेह सफलता मिलेगी। आज पार्टनर के सहयोग से आपके सारे काम बन जाएंगे और समय से पहले बन जाएंगे। पैसों के मामले में कोई कदम बढ़ाने के पहले अच्छी तरह से आपको सोच विचार लेना होगा, जांच परख कर लेनी होगी। हालांकि भाग्य का साथ मिलेगा और अगर आप नौकरी पेशा हैं, दिन बहुत बढ़िया है। कार्यस्थल पर थोड़ा काम ज्यादा रहने वाला है, पर कोई दिक्कत नहीं, दिन अच्छा कहा जाएगा। व्यापारी वर्ग की बात करूं तो आज का दिन आपके लिए बहुत बढ़िया है। व्यापार में अचानक तेजी आने से लाभ हो जाएगी आपको। आज कोई नई डील हो सकती है, इसकी भी पूर्ण संभावना है। और पूर्व में लिए हुए ऋण से आज या तो मुक्ति मिल जाए या मुक्ति के क्षेत्र में दो चार कदम आप आगे बढ़ जाएं। आज किसी से कोई बड़ा वादा मत करिएगा क्योंकि आप पूरा नहीं कर पाएंगे। और लव लाइफ की बात करूं तो प्रेमी से उपहार मिल सकता है, जीवन साथी का सहयोग मिलेगा और अगर आप अविवाहित हैं तो विवाह का प्रस्ताव मिलेगा। विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो समय सामान्य रहने वाला है। अपने साथ पढ़ने वाले जो आपके दोस्त हैं उनकी मदद लीजिए। जरूरी नहीं है कि सब कुछ आपको आता हो, जरूरत पड़ने पर औरों से भी मदद ले लेनी चाहिए। और आज शेयर मार्केट में निवेश करते हैं तो धनागमन अवश्य होगा। निवेश के दृष्टिकोण से आपको आज नौ बजकर के तीन मिनट से नौ बजकर के अट्ठाईस मिनट के बीच का निवेश फायदेमंद होगा। हनुमान चालीसा का पाठ आपके लिए लाभदायी होगा। लकी अंक आपके लिए तीन होगा और लकी कलर आपके लिए आज पिंक होगा। सिंह राशि, सिंह राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? आज कोई बड़ा निर्णय लेने से पहले आपको एक बार शांति से विचार कर लेना चाहिए। हो सके तो किसी करीबी मित्र से, जीवन साथी से, वैसे मित्र से खुल करके बात कर लेना होगा। तनाव और समस्या से मुक्ति मिल जाएगी। आज आपके सोचे हुए कार्य पूरा होने में अड़ंगे आएंगे, बार बार उसमें विघ्न और बाधाएं उत्पन्न होंगी, कार्य पूरा समय पर नहीं होगा। नौकरी पेशा वैसे लोग जो हैं उनके लिए दिन बढ़िया है। नौकरी में आज अतिरिक्त जिम्मेवारी मिलेगी, हालांकि उसका लाभ भी आपको मिलेगा। नौकरी के लिए अगर आप प्रयास कर रहे हैं तो आज आपके प्रयास सफलता देने वाले होंगे, आपको सफलता मिलेगी। व्यापारी वर्ग के लिए दिन सामान्य है। व्यापार में व्यापार में सामान्य सफलता मिलने वाली है। व्यापार को लेकर के यात्रा करनी पड़ सकती है और आज आपको जल्दबाजी में कोई फैसला नहीं लेना चाहिए क्योंकि जल्दबाजी के फैसले से ही आपको नुकसान होने वाला है। जीवन साथी के स्वास्थ्य की चिंता आज आपको बनी रहेगी, परंतु प्रेम संबंधों की बात करूं तो लव पार्टनर का मिजाज आज कुछ आपके अनुकूल नहीं है।
हो सकता है प्रेमी पर पैसे भी खर्च हों और बाद में आपकी कहा सुनी भी हो जाए, सो जरा सावधान रहिएगा। विद्यार्थी वर्ग की बात करूं, समय सामान्य है, सहयोग मिलेगा और बाहर जाकर के, यानी भारत से बाहर और स्वदेश से बाहर जाकर के शिक्षा ग्रहण करने के लिए प्रयत्नशील हैं तो आज का दिन आपके लिए बेहद खास होने वाला है। कोई सूचना मिल सकती है। आगे बढ़िए और सफलता ग्रहण कीजिए। शेयर मार्केट में निवेश करते हैं तो निवेश के दृष्टिकोण से दिन बहुत अच्छा नहीं है, सामान्य है। निवेश करने से पहले आपको विचार कर लेना चाहिए, निवेश न करना ज्यादा अच्छा होगा। पर फिर भी निवेश करते हैं तो दस बजकर के सात मिनट से और दस बजकर के तैंतीस मिनट के बीच निवेश आपके लिए फायदेमंद है। रक्त से संबंधित समस्या आज आपको हो सकती है या पूर्व से है तो बनी रहेगी। आज मंदिर में जाकर के दही का दान करना आपके लिए फायदेमंद होगा। लकी अंक आपके लिए आज सफेद, लकी अंक आपके लिए आज पांच है और लकी कलर आपके लिए आज सफेद है। बात कन्या राशि की कर लेते हैं। कन्या राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? संतान की ओर से कोई खुशखबरी या धन लाभ आज आपको हो सकता है। आज आपका भाग्य आपके साथ है और कार्यक्षेत्र में आज आप अपनी महत्वाकांक्षा पूरी करने के लिए प्रयत्न भी करेंगे, हर संभव प्रयत्न करेंगे और आपको सफलता मिलेगी। कार्यस्थल पर आज सुखद वातावरण बना रहने वाला है। साथ के लोगों का पूरा पूरा सहयोग आपको प्राप्त होगा। व्यापार में आज का दिन आपके लिए बहुत बढ़िया है, धन लाभ होने वाला है और साझेदारी से समय अगर आप व्यापार कर रहे हैं तो बड़ा फायदा मिल सकता है। आज जरूरत से ज्यादा बोलने से बचना होगा आपको, क्योंकि इससे नुकसान होगा। और आज पार्टनर के बिना कहे आप पार्टनर की दिल की बात को बड़ी आसानी से समझ जाएंगे। दाम्पत्य जीवन में मधुरता बढ़ेगी। और विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो प्रतियोगिता में सफलता मिल सकती है, आपको मिलने वाली है। खूब मेहनत करिए और आगे बढ़िए। सेहत की बात करूं तो एसिडिटी और पेट से संबंधित परेशानी आज आपको परेशान कर सकती है। आज किसी गरीब को फल दान करना आपके लिए लाभदायी सिद्ध होगा। शेयर मार्केट में निवेश करने पर बड़ा धनागमन हो सकता है। निवेश के लिए आज आठ बजकर के उनसठ मिनट से लेकर दस बजे तक के बीच आप निवेश करिए, आपको लाभ मिलेगा। लकी अंक आपके लिए नौ है और लकी कलर आपके लिए आज नीला है। तुला राशि, तुला राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? लोग आज आपसे प्रभावित होंगे। पैसों के मामलों पर विचार करने के लिए दिन बहुत बढ़िया है। परिवार के साथ कहीं घूमने का प्रोग्राम आज आप बना सकते हैं और कार्यस्थल पर जरूरत हो तो अपने मन की और अपने हित की बात कहने में जरा भी संकोच मत करिए। दृढ़ता, गंभीरता, धैर्य और ईमानदारी से अपना पक्ष रखिए। व्यापारी वर्ग की बात करूं तो व्यापार से संबंधित अगर कोई कानूनी मसला है, कोई विवाद है, उसका निपटारा जल्द ही होने जा रहा है। व्यापार में आज जीवन साथी के सहयोग से आपको फायदा मिलेगा, जीवन साथी की सलाह से आपको फायदा मिलेगा, आपका, आपके काम बनेंगे। और पारिवारिक जीवन में अपने कार्यस्थल की समस्याओं को अगर शामिल करने की बुरी आदत है आपको, तो यह समझ लीजिए कि अपना घर अपने ही हाथों आप तोड़ रहे हैं। जीवन साथी से आज आपको अपना व्यवहार अच्छा रखना होगा। लव लाइफ में आज उतार चढ़ाव रहने वाला है। और अगर विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो मन पढ़ाई में आज नहीं लगेगा। एक्स्ट्रा एक्टिविटी आज आपकी थोड़ी ज्यादा होने वाली है। और बात अगर शेयर मार्केट की करूं तो शेयर मार्केट में निवेश तो अवश्य होगा, माफ करिएगा धन लाभ तो अवश्य होगा, लेकिन निवेश करने से पूर्व आपको एक बात का जरा ख्याल रख लेना होगा, किसी जानकार की राय लेकर के निवेश करिए। और निवेश आप नौ बजकर के सत्ताईस मिनट से नौ बजकर के पचपन मिनट से सत्तावन मिनट, नौ से पचपन सत्तावन के बीच आप निवेश करिए, धनागमन होगा। सेहत को लेकर के तनिक भी लापरवाही मत बरतिए, अन्यथा कोई बड़ा रोग हो सकता है। पीपल के वृक्ष में उसकी जड़ में जाकर के आज थोड़ा सा जल अर्पित करिएगा सुबह सुबह, लाभ मिलेगा आपको। लकी अंक आपके लिए दो है और लकी कलर आपके लिए आज बैंगनी है। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? चंद्रमा का प्रभाव गोचर कुंडली में आपकी राशि से तीसरे भाव में है। फलस्वरूप मेहनत का पूरा फल आपको प्राप्त होगा। कोई पुरानी समस्या आज आपकी खत्म हो जाएगी, बड़ा फायदा मिलने वाला है। सोचा हुआ काम आज आपका पूरा हो जाएगा। नई नौकरी या प्रमोशन के लिए अच्छे ऑफर भी आपको मिलने वाले हैं। और बात अगर व्यापारी वर्ग की करूं तो दिन आपके लिए बहुत बढ़िया है। जायदाद से संबंधित अगर कोई समस्या है तो उसका समाधान बड़ी आसानी से हो जाएगा। आज किसी से बिना सोचे समझे अपने मन की बात शेयर मत करिए, ऐसा करने से बचिए, ये आपके लिए नुकसानदेह है। प्रेम संबंधों में तनाव की स्थिति होने वाली है। दाम्पत्य जीवन पूरी तरह सुखद रहेगा। और विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो आज का दिन आपके लिए बेहद खास है, सफलता दिलाने वाला है। सेहत आज आपकी बहुत अच्छी रहेगी। और शेयर मार्केट में निवेश करते हैं तो बड़ा धन लाभ हो सकता है। अगर आप निवेश दस बजकर के सात मिनट से दस बजकर के सत्रह मिनट के बीच करते हैं, छोटा सा समय है पर धनागमन करा देगा। तुलसी की माला हनुमान जी को जाकर के अर्पित करिए। लकी अंक तीन है, लकी कलर आपके लिए आज हरा है। धनुराशि, धनुराशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? आज जो काम करने का आप सोच रहे हैं वह आज ही कर लीजिए, कल पर टाल, टालने की भूल मत करिए। परिस्थितियां आज आपके पक्ष में हैं, उसका भरपूर लाभ उठाइए। कार्यस्थल पर आज आपकी विनम्रता और सहयोगपूर्ण व्यवहार ही आपको लाभ दिलाएंगे। उच्चाधिकारी भी आज आपसे प्रभावित हुए बिना नहीं रह पाएंगे। वाणी से आज आप कुछ जरूरी काम जो रुके हुए हों वो पूरा करा लेंगे। व्यापारी वर्ग की बात करूं तो कोई नई योजना यदि दिमाग में है तो उस पर आज से आपको कार्य प्रारंभ कर देना चाहिए। आज आपको अचानक धन लाभ होगा। आज कुछ भी बोलिए तो सोच समझ करके बोलिए, तोल कर बोलिए, क्योंकि बाद में मौका नहीं मिलेगा अपने बात से पलटने का। प्रेम संबंधों की बात करूं तो पार्टनर से सहयोग और पैसा दोनों मिलने वाला है और आज का दिन आपके प्रेम संबंधों के लिए बहुत बढ़िया है। दाम्पत्य जीवन में आज उतार चढ़ाव की स्थिति है। घर में मेहमान के आने से आप लोग थोड़े परेशान हो सकते हैं। और बात अगर विद्यार्थी वर्ग की करूं तो दिन आपके लिए बहुत बढ़िया है। नए सिलेबस पर आप विचार करेंगे, आगे के लिए नई योजनाएं बनाएंगे, बहुत बढ़िया दिन है आपका। यानी विद्यार्थी वर्ग के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया सफलता दिलाने वाला है। सेहत की बात करें तो कोई पुराना रोग आज आपको फिर से परेशान कर सकता है और शेयर मार्केट में निवेश करते हैं तो धन लाभ तो होगा, लेकिन आपको किसी जानकार की राय ले लेनी चाहिए। निवेश आज दस बजकर के, माफ करिएगा, ग्यारह बजकर के सात मिनट से ग्यारह बजकर के तिरपन मिनट, समय लंबा है लेकिन सोच समझ करके परिस्थितियों को देख करके निवेश करिए, धनागमन होगा। शिव पंचाक्षर स्तोत्र, जो पंचाक्षर स्तोत्र है उसका पाठ करिए, लाभ मिलेगा। लकी अंक आपके लिए एक है, लकी कलर आपके लिए स्काई ब्लू है। मकर राशि, मकर राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? गोचर में चंद्रमा आपकी राशि पर संचरण कर रहे हैं। सकारात्मक विचारधारा बनाकर के आगे बढ़िए, एक एक करके कदम आगे बढ़ाइए, रास्ते अपने आप आपके सामने साफ होते चले जाएंगे। सफलता मिलने का योग बन रहा है। नौकरी या करियर को लेकर के सकारात्मक विचार आपको शुरू करना होगा, नए रास्तों की तलाश करनी होगी। व्यवसायी हैं आप, दिन बहुत बढ़िया है। आज रुका हुआ पैसा आज आपका आपको मिल सकता है और आज आपको विशेष आर्थिक लाभ होने वाला है। किसी भी मामले में आज ज्यादा जल्दबाजी आपके लिए या ज्यादा उतावलापन आपके हित में बिल्कुल नहीं है। लव लाइफ की बात करूं तो पार्टनर को समय देना होगा, उनकी भावनाओं की कद्र कर, करिए, भावनाओं को समझिए, यही आपके हित में है। और विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो समय आपके लिए सामान्य है, नए साथी आज आपके बनेंगे। और बात अगर सेहत की करूं तो आज आपकी अपनी सेहत थोड़ी ध्यान देने योग्य है। सेहत में परेशानी रहेगी, पेट से संबंधित परेशानी आज आपको हो सकती है। किसी भी तरह से हो सके तो बाहर के भोजन से आज बचिएगा। शेयर मार्केट में अगर आप निवेश करते हैं तो निवेश के दृष्टिकोण से आज आप आठ बजकर के तिरपन मिनट से और नौ बजकर के पैंतालीस मिनट के बीच निवेश करिए, लाभ मिल जाएगा। किसी गरीब को आज भोजन कराइए। लकी अंक आपके लिए एक है और लकी कलर नारंगी है। कुंभ राशि, कुंभ राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? दिन बहुत बढ़िया तो नहीं कहा जा सकता, सामान्य है। कोई बड़ी समस्या आपकी सुलझ भी जाएगी। कार्यस्थल पर अपनी अपनी जो आपकी प्रतिभा है उसे दिखाने का अवसर आपको मिल रहा है। मेहनत करिए, मौके का लाभ उठाइए। छोटी मोटी रुका, रुकावटें आज पूरे दिन आएंगी और आपको उनका सामना भी करना होगा। आने वाले दिन अगर आप चाहते हैं कि बेहतर हो तो उसको बेहतर बनाने का कार्य आज ही हो रहा है। व्यापारी वर्ग की बात करूं तो आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी नहीं कही जा सकती। बस अपने काम में किसी तरह से लापरवाही मत करिए, अपना काम भली भांति अच्छे ढंग से करिए। छोटी मोटी यात्रा भी आज हो सकती है, हालांकि ये यात्रा फायदेमंद नहीं होगी। आज किसी को पैसा उधार मत दीजिए और किसी को पैसा उधार दिया है तो लेने का प्रयत्न करिए। प्रेम संबंधों के लिए दिन वैसे तो बढ़िया है, परंतु जीवन साथी के बात से आपका मन आज थोड़ा दुखी और खिन्न हो सकता है। हालांकि मतभेद दिन में हो तो शाम तक सब ठीक हो जाएगा। विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो कम मेहनत में भी अच्छी सफलता, अच्छे परिणाम आपको मिलने वाले हैं और आज आपको आपके दोस्तों का, आपके सीनियर्स का भी भरपूर सहयोग मिलेगा। शेयर मार्केट में निवेश करना आज खतरे से खाली नहीं है, अतः निवेश मत करिए, पर फिर भी निवेश करना जरूरी समझते हैं तो आज दो बजकर के तीन मिनट से दो बजकर के तीन मिनट से आपको दो बजकर के सैंतालीस मिनट के बीच जो भी परिस्थिति दिखाई पड़े निवेश करिएगा, छोटा अमाउंट लगाइएगा। पेट के निचले हिस्सों में किसी भी प्रकार के रोग की स्थिति बन रही है, जरा सावधान रहिए और बेसन के लड्डू गणेश जी के मंदिर में जाकर के अर्पित करिए, लाभ मिलेगा। लकी अंक आपके लिए चार है और लकी कलर आपके लिए मेहरून है। बारी आ जाती है मीन राशि की। मीन राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? आज दिन के पूर्वार्ध में धन लाभ का संयोग बन रहा है और उत्तरार्ध में बड़े धन लाभ की कोई योजना बन जाएगी। महत्वपूर्ण अगर कोई फैसला लेना चाहते हैं तो आज से बढ़िया दिन नहीं मिलेगा। किसी मित्र की मदद से आपके करियर में तेजी से उछाल आएगा। अगर कोई समस्या हो रही है तो उसका समाधान निकल आएगा। नौकरी के लिए कहीं जा रहे हैं, अगर इंटरव्यू देने के लिए जा रहे हैं तो सफलता की गारंटी लेकर के जाइए, सफलता मिलेगी आपको। और व्यापारी वर्ग की बात करूं तो व्यापार में सफलता मिलने वाली है, आपकी इनकम भी बढ़ने वाली है। पूर्व से आ रही समस्या आसानी से हल हो जाएगी। और आज आपको बाहर का भोजन भूल कर भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि बाहर के भोजन से नुकसान होगा। दाम्पत्य जीवन पूरी तरह से सुखद रहने वाला है। प्रेम संबंधों की बात करूं तो संबंध मधुर होगा। हालांकि प्रेम संबंधों में एक बात आज ध्यान में रखने वाली है कि किसी पुरानी बात को लेकर के आप दोनों के बीच थोड़ा तनाव होगा, थोड़ा तनाव, बाद में सब सामान्य हो जाएगा। विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो आज आलस्य और थकान से आप परेशान होंगे। और सेहत की बात करूं तो सेहत में महत्वपूर्ण सुधार होगा। अगर आपकी पत्नी की सेहत में कुछ परेशानी है तो आपको आज जरा विशेष ख्याल रखना होगा, क्योंकि उनकी सेहत ठीक हो सकती है। पत्नी का अर्थ है यहां जीवन साथी, तो जीवन साथी की सेहत में अगर कोई परेशानी है तो विशेष ख्याल रखिए उनका, जल्दी ही सुधार हो जाएगा। शेयर मार्केट में निवेश करते हैं तो बड़ा धन लाभ हो जाएगा। निवेश के दृष्टिकोण से आज आपके पास समय छोटा है लेकिन लाभ बड़ा मिल जाएगा। आज नौ बजकर के पैंतीस मिनट से नौ बजकर के पचास मिनट के बीच आपका निवेश फायदेमंद होगा। आज ओम गंगणपतये नमः इस मंत्र का 108 बार जप करिए, लाभ मिलेगा। लकी अंक आपके लिए छह है और लकी कलर लाइट ब्लू है। तो प्रिय दर्शकों, यह था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों का पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।